इसके लिए क्या हमें कोविड वैक्सिनेशन की जो सर्टिफिकेट है वो कंपलसरी लेके जानी है या फिर नहीं तो गैज इसके रिगार्डिंग मैं आज आपको बता देता हूँ कि भै आपको कैसे क्या करना है तो देखो है सबसे पहले मैंने यहाँ पर बहुत सारे डोकुमेंट्स देखे जो भी आपके नोटिस वगर आये थी वो सारे चेक किये तो किसी भी नोटिस के अंदर ऐसा कुछ नहीं लिखा हुआ है इसके लवा मैंने यहाँ पर मैं आपको दिखाई देता हूँ चलिए और उससे पहले ग की पीडियेफ को ग्रैब कर सकते हूँ ठीक है तो चलिए गाईज अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं मैं आपको हर्याना बोड की ओफीशल वेबसाइट पे ले जाकर और वहां से जो है आपकी डेड़शीट डाउनलोड करके दिखाता हूँ एडमिट कार्ड तो आप सब डाउनलोड करते हैं और फिर एक लाइन है उसको आप ध्यान से देखना समझना ठीक है यहां पर आप अपने डेड़शीट को देख सकते हूँ यह आपकी डेड़शीट तीस तारिक से एक्जाम स्टार्ट है सबसे पहले 12 का हिंदी का एक्जाम है तो वह 12 वालों को all the best हिं combination अब इसकी हिंदी क्या हूई वह मैं आपको बता देता हूँ थीक है इस लाइन की हिंदी है उससे ही आप समझ जाएंगे कि क्या करना है क्या नहीं करना है तो गाईज यहां पर आप देख सकते हो यह है इस लाइन की हिंदी प्रिक्षा अर्थियों को प्रिक्षा देने से पहले खुद को टीका लगवाना चाहिए यानि कि यहाँ पर इन्होंने कहा है कि भई जो भी यहाँ पर प्रिक्षार्थी रहेंगे जो एक्जाम देंगे उनको जो टीका लगवाना चाहिए लेकिन यहाँ पर इन्होंने कोई कमपल्सन नहीं किया है कि भई जरूरी ही जरूरी लगवाना चाहिए यानि कि इन्होंने जहां तक मुझे लगता है बताया है नहीं है समझ में चलिए एक एक जामपल दे के समझाता हूँ जैसे कि आपने देखा होगा कई बार हमारे बड़े भाई भाई भेन बोलते हैं वह सुबह तो जल्दी उठना चाहिए अच्छा रहता है हैल्थ के लिए भी सभी चीजों के लिए बहुत जल्दी उठना चाहिए और फिर खुद दस बजे उठो चाहिए तो कहणे का मलब क्या है ज्यान देने वाली बात आपने सुनी होगी न तो कहणे का मलब इन्होंने बताया है कि भही आपको लगवाना चाहिए ठीक है तो कही न कही मुझे लगता है कि compulsory नहीं है लेकिन लगवाना चाहिए ठीक है और आप लगवा सकते हैं और certificate अगर आपके पास है तो ले के जा सकते हैं समझ गए तो गाईज ये थी आज की वीडियो आई होप आपको वीडियो अच्छे लगी होगी फिर मिलते हैं कि वीडियो में तब तक के लिए जाए ही जब